नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारहवीं से Bharat is my home से 24 multiple choice questions with answers. जी, वर्ग बारहवीं से Bharat is my home से 24 वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न। तो आइए इनकी शुरुआत करते हैं। बच्चों, पहला है Bharat is my home is a, अर्थात Bharat is my home क्या है? तो ध्यान दीजिए बच्चों, option A drama, option B speech, option C essay, option D none of these. तो आपको पता ही है कि Bharat is my home is a speech है। क्या है बच्चों ये? ये स्पीच है। दूसरा है कि this speech was delivered by, Bharat is my home नामक स्पीच मतलब भाषण वाज डिलीवर्ड दिया गया था किसके द्वारा? पंडित नेहरू के द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा, डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा या इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो बच्चों आपका जवाब होगा सी, डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा यह भाषण दिया गया था। प्रश्न तीसरा है बच्चों कि doctor Zakir Hussain delivered this speech in, doctor Zakir Hussain ने यह भाषण कब दिया था? उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आपको याद होगा कि उन्नीस सौ सड़सठ में डॉक्टर जाकिर हुसैन Bharat के राष्ट्रपति बने थे और राष्ट्रपति की जो वो पद की जो उन्होंने शपथ ली थी ना, तो उसी शपथ के दौरान, उसी शपथ के बाद उन्होंने यह भाषण दिया था। अतः इसका सही जवाब होगा 1967, अर्थात डॉक्टर जाकिर हुसैन ने यह भाषण उन्नीस सौ सड़सठ में दिया था। नंबर चार, doctor Zakir Hussain became the president of India in, यह Bharat के राष्ट्रपति कब बने बच्चों? तो 1967, यहाँ पे आंसर होगा B. Doctor Zakir Hussain became the खाली स्थान प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। बच्चों ये Bharat के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? तो बच्चों आपका जवाब होगा सी, थर्ड। ये Bharat के तीसरे राष्ट्रपति थे। पहले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, दूसरे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और तीसरे बने थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। अगला प्रश्न है छः, earlier doctor Hussain had served as the governor of Bihar, UP, Madhya Pradesh, none of this. कहने का मतलब है कि Bharat के राष्ट्रपति बनने से पहले डॉक्टर जाकिर हुसैन एक राज्य के राज्यपाल के रूप में अपनी सेवाएं दे चुके थे। तो उस राज्य का नाम क्या है? तो आपका जवाब होगा बिहार। जैसे अभी Bharat के जो राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद जी, तो Bharat के राष्ट्रपति बनने से पहले ये बिहार के राज्यपाल रह चुके थे। उसी प्रकार से डॉक्टर हुसैन भी थे।
नंबर सात है, खाली स्थान was the role model of doctor Hussain, यानी डॉक्टर जाकिर हुसैन के रोल मॉडल कौन थे? तो option A Mahatma Gandhi, option B Pandit Nehru, option C doctor Radhakrishnan, option D इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आपका जवाब होगा ऑप्शन सी डॉक्टर राधाकृष्णन। बच्चों डॉक्टर राधाकृष्णन ही डॉक्टर जाकिर हुसैन के रोल मॉडल थे। Doctor Zakir Hussain was born in, बच्चों डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म हुआ था कहाँ? Delhi, option A, B Patna, C Hyderabad, D none of these. बच्चों तो आपका जवाब होगा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म हैदराबाद में हुआ था। हमने यहाँ पे ईयर भी लिख दी है बच्चों, याद रखिएगा कि डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म अठारह सौ सत्तावन में, सॉरी संतानवे में हैदराबाद में हुआ था। नंबर नौ, खाली स्थान brought to the presidency erudition and wealth of knowledge, यानी किसने राष्ट्रपति के पद पे अपने साथ कौन सा व्यक्ति बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारा अनुभव, बहुत सारा पांडित्य लेकर के आया? तो यहाँ पे ऑप्शन है doctor Zakir Hussain, doctor Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad और नॉन ऑफ these. बच्चों ये तीनों Bharat के राष्ट्रपति हैं, जाकिर हुसैन भी हैं, राधाकृष्णन साहब भी हैं और राजेंद्र बाबू भी हैं। लेकिन इस चैप्टर के हिसाब से, इस चैप्टर के हिसाब से डॉक्टर राधाकृष्णन अपने साथ बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारा अनुभव, बहुत सारा पांडित्य लेकर के आए थे, इसलिए यहाँ पे राइट चॉइस होगा बी, डॉक्टर राधाकृष्णन। नंबर दस है, who took the oath of loyalty to the constitution of India in 1967, अर्थात उन्नीस सौ सड़सठ में किसने Bharat के संविधान के प्रति अपनी निष्ठा की शपथ ली थी? Option A Sardar Patel, option B doctor Zakir Hussain, option C Mahatma Gandhi, option D none of these. तो बच्चों उन्नीस सौ सड़सठ में Bharat के संविधान के प्रति अपनी निष्ठा की कसम किसने खाई थी? तो option B doctor Zakir Hussain ने। अगला है बच्चों नंबर ग्यारह कि doctor Hussain entered the office in spirit of prayerful. तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है knowledge, experience, humility, none of these. तो बच्चों आपका जवाब होगा ह्यूमिलिटी। क्या होगा? ह्यूमिलिटी। अर्थात ह्यूमिलिटी का अर्थ होता है विनम्रता या विनयशीलता। तो इसका अर्थ हुआ कि डॉक्टर जाकिर हुसैन प्रार्थनापूर्ण विनम्रता की भाव से कार्यालय में प्रवेश किए थे। तो प्रेयरफुल के साथ आप ह्यूमिलिटी को लेंगे। नंबर बारह, who said the past is not dead and static, किसने कहा था कि हमारा अतीत न तो मरा है और न ही निष्क्रिय है? मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने, सरदार पटेल ने, या इनमें से किसी ने नहीं? तो आपका बच्चों जवाब होगा डॉक्टर जाकिर हुसैन। इन्होंने कहा था कि the past is not dead and static, हमारा अतीत न तो मरा है और न ही निष्क्रिय है।
नंबर तेरह, is the prime instrument of nation building. बच्चों जो इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं ना, इंस्ट्रूमेंट का अर्थ होता है लक्ष्य प्राप्ति का साधन, अर्थात राष्ट्र निर्माण का सबसे मुख्य साधन क्या है? Option A education, option B business, option C agriculture, D इनमें से कोई नहीं। बच्चों तो राष्ट्र निर्माण का सबसे बड़ा साधन एजुकेशन है। क्या है बच्चों? एजुकेशन। अतः यहाँ पे हमारा राइट चॉइस होगा ऑप्शन ए एजुकेशन। अगला है खाली स्थान has been called the young state of an ancient people, अर्थात किस देश को, किस देश को पुराने लोगों का नया देश कहा गया है? Option A Sri Lanka, option B India, option C China, option D none of these. तो बच्चों यहाँ पे Bharat को पुराने लोगों का नया देश कहा गया है। नंबर पंद्रह, according to doctor Hussain there are खाली स्थान एस्पेक्ट्स, एस्पेक्ट्स ऑफ वर्क, मतलब डॉक्टर जाकिर हुसैन के हिसाब से काम के कितने पक्ष और पहलू बताए गए हैं? वन टू थ्री फोर। तो बच्चों आप याद रखेंगे कि डॉक्टर जाकिर हुसैन के हिसाब से काम के दो पक्ष और दो पहलू बताए गए हैं, इसलिए सही आंसर होगा option B two. These two aspects of work are, ये दो जो काम के पहलू बताए गए ना ये कौन है? तो option A individual and social, option B individual and anti social, option C both, option D none of these. यानी कहने का अर्थ है कि जो दो प्रकार के कार्यों की चर्चा इस चैप्टर में डॉक्टर जाकिर हुसैन ने की है, वे दो प्रकार के कार्य हैं, इंडिविजुअल एंड सोशल, अर्थात एक जो कार्य हम लोग स्वयं के लिए करते हैं और दूसरा वैसे कार्य जो हम समाज के लिए करते हैं। इसलिए यहाँ पे राइट चॉइस होगा, सही आंसर होगा option A individual and social. सत्रह नंबर क्वेश्चन है, the state should not be an organisation of power but a खाली स्थान ऑर्गेनाइजेशन। कहने का मतलब है द स्टेट का अर्थ हुआ बच्चों सरकार या शासन, अर्थात सरकार को सत्ता का केंद्र नहीं बल्कि किस चीज़ का केंद्र होना चाहिए, मोरल का, इमोरल का, बोथ का, नॉन ऑफ दीज का। तो आपका सही जवाब होगा मोरल, अर्थात सत्ता को, सॉरी सरकार को सत्ता का, शक्ति का केंद्र नहीं बल्कि एक नैतिक केंद्र या नैतिकता का संगठन होना चाहिए। इसलिए यहाँ पे सही जवाब होगा ए मोरल, यानी स्टेट को ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पावर नहीं बल्कि मोरल ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम करना चाहिए। नंबर एटीन है, the power should be used, यानी शक्ति का उपयोग होना चाहिए किस लिए, फैमिली पर्पस के लिए, मोरल पर्पस के लिए, या ऑपरेशन, ऑपरेशन का मतलब होता है उत्पीड़न के लिए, या नॉन ऑफ these, इनमें से किसी के लिए नहीं। तो बच्चों आपका जवाब होगा कि the power should be used only for moral purposes, यानी शक्ति का उपयोग केवल नैतिक उद्देश्यों के लिए किया जाना चाहिए। अतः हमारा सही जवाब होगा बच्चों मोरल। क्या होगा? मोरल, अर्थात ऑप्शन क्या होगा? बी।
आगे नंबर 19 है, खाली स्थान said that Bharat is my home and its people are my family. अर्थात किसने कहा था कि Bharat मेरा घर है और इसके लोग मेरे परिवार के सदस्य हैं? डॉक्टर जाकिर हुसैन ने, सरदार पटेल ने, प्रतिभा पाटिल ने, या इनमें से किसी ने नहीं? तो बच्चों आपका जवाब होगा option A doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain ने कहा था कि Bharat, संपूर्ण Bharat मेरा घर है और सभी भारतवासी मेरे परिवार के सदस्य हैं। 20, doctor, doctor Radhakrishnan never lost his faith in the essential खाली स्थान of man, experience, humanity, knowledge, none of these. बच्चों यहाँ पे होगा ह्यूमैनिटी। क्या होगा? ह्यूमैनिटी। और इसका अर्थ हुआ कि डॉक्टर राधाकृष्णन मनुष्य की आवश्यक मानवता में अपना विश्वास कभी नहीं खोए। तो यहाँ पे आप भरेंगे doctor Radhakrishnan never lost his faith in the essential humanity. जी आपका जवाब होगा ह्यूमैनिटी। क्या होगा? Option B humanity, essential humanity of man. Number 21, doctor Radhakrishnan wanted all men to live in dignity. अर्थात डॉक्टर राधाकृष्णन चाहते थे कि सभी लोग गरिमा और विथ जस्टिस, यानी वे चाहते थे कि सभी लोग गरिमा और न्याय के साथ अपना जीवन जिएं, इसलिए यहाँ पे राइट चॉइस बच्चों होगा ऑप्शन ए जस्टिस। क्या होगा? Option A justice. नंबर 22 देखिए, doctor Hussain took the oath of loyalty to the constitution of option A India, option B Bangladesh, option, option C Sri Lanka, option D none of this. अर्थात 22 नंबर कह रहा है कि डॉक्टर हुसैन किस देश की संविधान की निष्ठा की कसम खाए? तो सीधा सा जवाब होगा बच्चों ऑप्शन ए इंडिया। ये Bharat की संविधान के प्रति अपनी निष्ठा की कसम खाए थे। 23, doctor Hussain had long association with, अर्थात डॉक्टर हुसैन का लंबे समय से जुड़ाव रहा था ए स्पोर्ट्स से, बी पॉलिटिक्स से, सी एजुकेशन से, डी नॉन ऑफ दिज से। तो आपको पता है बच्चों कि डॉक्टर हुसैन का लंबा जुड़ाव शिक्षा से रहा था, इसलिए यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन सी एजुकेशन। और अंतिम प्रश्न है, according to doctor Hussain the whole of India is his hotel, home, office, none of this. अर्थात डॉक्टर हुसैन के अनुसार संपूर्ण Bharat उनका होटल है, उनका घर है, उनका दफ्तर है या कुछ नहीं है। तो इसमें इसका जवाब होगा बच्चों ऑप्शन बी, संपूर्ण Bharat डॉक्टर हुसैन का घर है। जी बच्चों, तो ये Bharat is my home नामक चैप्टर से 24 अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न रहे। लेकिन मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा बच्चों कि आप अपनी तैयारी को इसी 24 प्रश्नों तक सीमित नहीं रखेंगे, आप इस चैप्टर को बार-बार पढ़ेंगे ताकि इन 24 के अतिरिक्त भी कोई प्रश्न आपसे पूछे जाएं तो आप सहजता से और सटीकता से उस प्रश्न का जवाब दे पाएं।
तो उम्मीद करते हैं कि ये 24 प्रश्न आपके लिए उपयोगी साबित होंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।